प्रीजिय्ट पास कर रही है और एक्सिस को पीक्यू आर पे कट कर रही है तो अपने पास बताना ठीक है let up an Sphere की equation लिखते हैं यहांपर ठीक है let's spare की equation पर लिखते हैं X-Alpha square प्लस में Y-beta square Y-beta square plus में Z-gamma ठीक है lets say मैं इस जगर पगा alpha-beta-gamma के जब पन क्या यूज़ कर लिए A, B, C ठीक है यहांपर lets say मैं यहांपर क्या यूज़ कर लेता हूं X- A whole square स्टेट प्लस में Y-B whole square plus Z minus C whole square is just to R2 और R square का value का यहां पर one square तो इस equation का में है कि sphere का center का है यहां पर center A,B,C है और यह क्या हो गया sphere के लिए center हो गया ठीक है और अगर upने radius के लिए देखो तो reduce का है यहां पर one bit ठीक है अब question क्या गिए दो करें कुस्टिन में अपने पस या कोडिन से बर्लब है कि स्पीहर जो ऋरिजिन से पास कर रहा है तो हमाय लिए घेंगे सरी इस प्रूप से सप्रोंग और हंजिन तो यह ओर openly जो कोडिनिट तो 0,0,0 तो 0,0,0 इसको क्या करेगा सटिस्φाइ करेगा एगर वाइन 0,0 इसको साटिस्फइ करेगा तो यहां से RILIESION क्या जाएगा है? यहां पर जाएगा, 0-O A 7玩 वोल स्क्वाइड और अपर and it is a gold square प्लस में 0-of B import स्क्वाइर प्लस में 0- c whole square is goes to 1 square 1 यहां से बिसिकलि अपने पास रिलेशन आ जाएगा a square plus b square a square plus b square plus c square is goes to 1 यह अपने पास एक रिलेशन आ गया है इसके लिए ठीक है कि dollars r Got five , अब अब अपने यहा बिस है देखें थे तो यह कोडिने से खेंगा कारण आ जीडो अक्या होगा यहांपर रिक्स को क्या होगा यहां पर alpha,0,0,0 ठीक है और Q क्या है Y पे point है तो यह क्या होगा 0,β , 0 और अगर आर के कोडिनर से देंके तो वह क्या होगा 0,0,γमा ठीक है यह अपने पास है जो स्पेर गिवन है यह लट से अपने पास यह इस रिलेशन को मैं यहाँ बोल देता हूं और यह अपने प्स इनिश्यल एक्विशन का यहाँ पर वन है और यह रिलेशन आगे अपने पस तु अब इस फियर जो होगा वह फी क्यू आर से भी पास करेगा ठीक है तो पीक्यू आर भी इसको सट्टिस्फाय करेगा ठीक है यहां से वल्यव आजएगा अल्फ एकवल इसक्षोड प्लस में यहां kो सकते हैं सकते हैं यहां पे ए स्कॉर प्लस बीस्क्वाइола प्लस फ्लस सी स्क्वाइर मैंको और अपन89 को प्लस B-2 प्लस C-2 यहां पाँ जगा ये alpha-a whole square प्लस में B-2 plus में C-2 is equal to a square plus B square plus C square ठीक है यह अपने पास value होगा अब अब अगर आपन देख़े तो B-2 C-2 को अपन क्या करेंगे यहां पर cancel out करेंगे और यह value आ जगा अपने पास alpha-a whole square क्या जाँ आपने पास यहाँ स्क्वैर के एक नश्च respectively करेंगे comma minus a मैं आपने स्काल सब्सक्राइए यहां पर आपने इस की सप्वीआर के व्यूर्ण को यहां पर क्या है यहां पर ही सट्र fight करवा था तो फी सर्टिस्फाय एक्वेशन गोडिशन घॉक टो आप लिक्षीं ट्र傑ल इस विंधला खर रहां Q satisfy equation 1 Q b equation 1 को satisfy करेगा Q के coordinates क्या यहाँ पर 0, beta, 0 और equation 1 को अगर यह satisfy करेगा तो यह value आजएगा अपने पास 0-a whole square और यह आजएगा beta-b का whole square plus में क्या आजएगा 0-c का whole square इज गस्ट्रू क्या था अपने पास 1 था और 1 radius को अपन क्या लिए सकते हैं यहाँ पर a square plus b square plus c square तो यहाँ से अगर पन देखिया तो यह equation आजएगा beta-b का whole square इस गस्ट्रू क्या आजएगा अपने b square की equal तो यहाँ से अगर पने square देखिया तो beta value के आजएगा 2b की equal तो beta value के आजएगा 2b की equal और similarly अगर पन देखिया r r भी यहाँ पर satisfy करेगा equation 1 को r satisfy equation 1 अगर r equation 1 को satisfy करेगा यहाँ से equation आजएगा 0-a whole square plus में 0-b whole square plus में यहाँ पर r की coordinates क्या थे अपने पस 0,0, gamma 0,0, gamma तो यहाँ से बेलो आजएगा gamma minus c whole square is close to 1 और 1 को अपन यहाँ पर क्या लिखेंगे a square plus b square plus c square यहाँ से अगर अगर आपन देखिया a square b square cancel out हो जगा और यह आजएगा r minus c whole square is close to c square r minus c whole square is close to c square और r की value क्या आजएगा अपने बास 2c ठीक है तो r की गामा sorry gamma value क्या आजए गहाँ पर 2c अब अगर अगर आपन देखिये तो centroid होगा वो क्या होगा p q r अगर आपन ट्रेंगल देखिये मैं p q और r यहाँ पर p q r के कॉडिनेट्स क्या था यह थे alpha,0,0 q के कॉडिनेट्स क्या थे 0,beta,0 और r के कॉडिनेट्स से 0,0,0 गामा अब अगर अपने इसका centroid देखिये ठीक है तो centroid क्या आएगा centroid हो जाएगा alpha plus 0 plus 0 divided by 3 और यहाँ जाएगा 0 plus beta plus 0 divided by 3 और यहाँ जाएगा 0 plus 0 plus गामा divided by 3 तो यहाँ पर centroid के कॉडिनेट्स हो चाहेंगे यह value आज आपने बस alpha by 3 ठीक है alpha by 3 और यह value जाएगा beta by 3 और यहाँ जाएगा gamma by 3 तो यहाँ पर centroid के कॉडिनेट्स हो गया अब अपने पास इसको let's say मैं यहाँ पर क्या बोल देगो h, k, अब alpha value 2a है beta value 2b है और gamma value 2c तो इसको अपने लिख सकते हैं alpha value 2a तो यहाँ जाएगा 2b और यहाँ जाएगा 2c by 3 तो यह अपने पास क्या गया centroid के कॉडिनेट्स हो गए यहाँ पर मैं centroid का लूकस निकालना था तो इसको अपन h, k, l से replace करते हैं तो h, k और l बोल देते है अब अब हमने पास relation क्या की बने है relation है a square plus b square plus c square इसको 1 तो यहाँ पर relation 2 है अब a की value करपन देखे हो तो यहाँ से h की value क्या आ जाएगा 2a by 3 ठीक है h की value compare करेंगे central के coordinates क्या आगा 2a by 3, 2b by 3, 2c by 3 और इधर hkl, तो एक value क्या हो गया एक value यहाँ पर हो गया 3h by 2, similarly अब पर देखे तो k क्या है यहाँ पर, k क्या है 2b by 3, तो यहाँ से अगर पन b की value देखे है तो यहाँ से 3k by 2, और पन l की value देखे तो यह क्या देंगे तो यह H के L में relation आ जाएगा यह भी सब्सक्राइब करेंगे तो यह जगा 3H by 2 whole square plus B square के आ जाएगा 3K by 2 whole square plus C square के आ जाएगा 3L by 2 whole square is equals to 1 यहां से बेसिक लिए अपने equation देखे तो यह क्या लिखा हुआ है 9 common लेंगे तो यहां जाएगा H square plus K square plus L square is equals to 4 तो H को X से और K को Y से और L को Z से replace कर देंगे तो अपने पास equation आ जाएगा X square plus Y square plus Z square is equals to 4 by 9 तो यह अपने पास इस PQR triangle के centroid का locus हो जाएगा जो कि एक sphere होगा